लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें सोनिय गांधी ने मोधी सरकार को घेरा कांग्रेश रासित राज्जियों के मुखमंत्रियों के साथ बैठक के बाद लागडाउन के तरीके पर उठाए सवाल ना पैकेज ना प्लान फिर कैसे बचेगी एकोनावी और रोजगार कोरोना पर केंद्र सरकार के आरोब के बाद बंगाल सरकार ने जारी किये नए आकड़े ममता का खुलासा बंगाल में अब तक 1344 कंफर्म केस सिर्फ 140 की मोध मोधी सरकार के साथ फिर बड़ी तकरार बिहार में कोरोना के कारण ड्यूटी से भागे 362 डाक्टरों पर होगी कारवाई नितीश सरकार ने जारी किया कारण वताओ नोटीस बिहार में 31 मार्च से 12 अप्राइल तक गायब थे 27 जिलों के डाक्ट कोरोना से जंग के लिए तयार यूपी सरकार सियम योगी ने लिया टीम 11 की बैठक में सुविधाओं का जाजा अब तक 2800 से अधिक कोरोना मरीज 75 जिलों में 2481 एक्सपर्ट डाक्टरों की हुई तहना थी पंजाब में 7 मई से शुरू हो सकती है सराब की होम डिलिवरी लॉगडाउन में अमरिंदर सरकार ने जारी की नई गाइडलाइन सिंगल डिलिवरी से मिले की 2 लिटर सराब ठेके के बार 5 से ज़्यादा व्यक्तियों के इकठ्थे होने पर पाबंदी अरोगे से तू एप में मिली बड़ी खामी, बीदेसी फ्रेंच हैकर का दावा, 9 करोड यूजर्स की प्राइबेसी के लीक होने का खत्रा, कुरोना से बचाने वाला एप कहीं मुसीबत ना बन जाए, सरकार का दावा घबराने की जरूरत नहीं महराष्ट में कोरोना का कहरजारी 15,000 से अधिक कन्फर्म केस, अब तक 617 ने गवाई जान 24 घंटे में 849 केस, 34 की मौत, मुंबई में मरीजों का अकड़ा पहुचा 10,000 के पार नविम्बई के कोबिट सेंटर से यूपी वालों की घर वापसी पर लगा ब्रेक, बस की मांग पर पुलिस ने मारा डंडा, करनाटक जाने वाली बस भी रोकी, कलेक्टर ने नहीं दी मंजूरी, मजदूरों की बड़ी, बेसबरी नविम्बई में 400 के पार हुए कोरोना मरीज, एक नंबर के साथ फिर बढ़ा मौत का अकड़ा, महानगर पाली का, वासी सिटको एक्जिविशन सेंटर में तयार करेगी बारस और बेट का कोबिट केर सेंटर, आयोग तेवी मिसाल ने, अधिकारियों संगलिया जाए जाए पनवेल मनपाच्छेतर में तेज हुआ कोरोना संकर्मन 24 घंटे में, कामोठे से 3 और खारगर से 3 नए मामले सामने आये, 70 पर पहुँचा आकड़ा, 41 लोगों की रिकवरी से बढ़ी राहत